अस्सलाम वालेकुम सामीन, मैं हूं आपका होस्ट मलिक मंसूर अहमद और आप देख रहे हैं mhtv frankfurt। सामीन, UK driving theory course urdu translation के साथ मैंने आपके साथ एटी परसेंट वीडियो जो है वो शेयर कर दी हैं, यानी एटी परसेंट जो सवाल हैं वो मैंने बड़ी हद तक शेयर कर दिए हैं। अभी कुछ दो या तीन टॉपिक जो हैं वो, आ, वो रह गए हैं और मैं कुछ और भी वीडियो अपलोड करता हूँ, German driving theory course की भी करता हूँ, लेकिन अभी मेरा क्योंकि ज़्यादा फोकस इसलिए UK driving theory course पे है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो अब वो देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और कुछ के पेपर भी हैं आगे, तो इस लिहाज से बाज़ रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं कि आप इसको जल्दी कंप्लीट करें। तो इसलिए मैं, मेरा फोकस है कि मैं इसको जल्दी कंप्लीट करूं। आगे इंशाल्लाह हम फिर हाज़र्स की जो वीडियो होती हैं यूके में जो हाईलाइट करना होता है वो भी इंशाल्लाह कुछ आपके साथ शेयर करेंगे, प्रैक्टिस टेस्ट जो हैं वो भी इंशाल्लाह हम आपके साथ करेंगे। तो आज इंशाल्लाह हम जो टॉपिक जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे, इसके टोटल 51 क्वेश्चंस हैं। मैं इंशाल्लाह दो वीडियो की शक्ल में ये आपके साथ शेयर करूंगा और टॉपिक का नाम है व्हीकल हैंडलिंग। तो लेसन को स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह मेरी रिक्वेस्ट होती है अपने तमाम देखने वालों से कि जो लोग मेरी वीडियो से फ़ायदा उठा रहे हैं, जिनको मेरी वीडियो से फ़ायदा हो रहा है, वो सीख रहे हैं, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि भाई इतना तो जो है मेरा हक बनता है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे घंटी के बटन को प्रेस करने से आपको ये फ़ायदा होता है जब मैं वीडियो अपलोड करता हूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाता है और आप उसको फ़ौरन देख सकते हैं, और फिर चैनल को दूसरे लोगों के साथ शेयर करें। तो चलें हम स्टार्ट करते हैं अपने लेसन को। जी सामीन, इसके टोटल 51 जैसा कि मैंने कहा है इसके क्वेश्चंस हैं और हम आपके साथ आज 25 क्वेश्चन जो है वो शेयर करेंगे। तो देन इंशाल्लाह फिर आगे 25 क्वेश्चन शेयर करेंगे। तो पहला सवाल हमारे सामने आया, वो कहता है what should you do when you meet an oncoming vehicle on a single track road. बाज़ दफ़ा सामीन कुछ जो रोड होते हैं सिंगल ट्रैक वो बहुत तंग होते हैं और सामने से गाड़ी आ जाए तो आपके लिए मुश्किल होता है। सवाल के ऊपर अगर आप गौर करें तो बड़ी हद तक आपको जवाब की समझ आ जाती है। यूके में ये भी फ़ायदा है, जर्मनी में तो होता है बाज़ जगह पे टॉप जो ऑप्शन होते हैं उनमें दो भी जवाब होते हैं, तीन भी होते हैं, यहाँ पे आपका हमेशा एक ही होता है। तो यहाँ पे देखें जब सिंगल ट्रैक पे आप जा रहे हो, आगे से गाड़ी आ जाए तो आपने हाज़र्ड वार्निंग लाइट तो नहीं ऑन कर देनी, डबल इशारा ऑन, या आपने रिवर्स बैक करके मेन रोड पे गाड़ी ले जानी है, ना ही आपने एमरजेंसी स्टॉप करना है, बल्कि आपने जहाँ पे को पासिंग प्लेस है जहाँ से दोनों गुजर सकती हैं वहाँ पे रुक जाएं ताकि आप दोनों इजीली गाड़ियाँ गुजर सकें।
You are driving on a well light motorway on a clear night, what must you do? तो देखें जी, अगर आप रात के टाइम गाड़ी चला रहे हैं मोटरवे पे और वेल लाइट मोटरवे है, क्लियर नाइट है, कोई मतलब धुंध नहीं, कोई मौसम ख़राब नहीं, तो आप क्या करेंगे? तो भाई आपने देखें जी, लाइट तो अपनी ज़रूर हेडलाइट ऑन करनी है ना। हेडलाइट का मतलब होता है सामने वाली लाइट, तो वो तो आप ऑन करेंगे ना, आपने फोग लाइट तो नहीं ऑन करनी और साइड लाइट होती है पार्किंग लाइट, तो इसलिए यहाँ पे ये इसकी ऑप्शन आएगी। आगे वो कह रहा है you see these marking on the road, why are they there. तो ये वाली पीली जो लाइनें हैं ये हमेशा जहाँ पे जो है वो राउंड अबाउट कह सकते हैं, या फिर जो है वो आपका जो है जहाँ पे आपने टर्न करना होता है, उतरना होता है रोड से, तो वहाँ पे इनका मतलब ये होता है आपको बताना कि अपनी स्पीड को कम कर लें। यानी कि यहाँ पे ये डायरेक्शन चेंजिंग का वार्निंग नहीं है, ना ही ये शो आपको कर रहा है सेफ डिस्टेंस बिटवीन व्हीकल, ये बता रहा है कि फासला इतना रखने, बल्कि ये कह रहा है to make you aware of your speed. ये आपको आपकी स्पीड के लिहाज से अवेयर करता है कि आगे बाई राउंड अबाउट है तो आप अपने आप को स्लो कर लें। Why is it bad technique to coast when driving downhill? Bad technique to coast का मतलब होता है जब आप डाउन हिल जाते हैं नीचे की तरफ, तो वो कहता है कि अगर अपना इंजन आप बंद कर दें और या गाड़ी को न्यूट्रल कर दें और साथ क्लच भी प्रेस कर दें, तो ये जो है ये क्यों बैड टेक्निक है? तो ये इसलिए बैड टेक्निक है, ये इंजन को ओवर हीट नहीं करती, ना ही कोई फ्यूल की कंजप्शन का इसके साथ अलग है कि फ्यूल गाड़ी ज़्यादा खाती है, ना ही टायर के फलाव जो हैं वो फलाव आ जाता है टायर में, tyre will wear more quickly, बल्कि आता है the vehicle will gain speed. देखें गाड़ी जब गियर में होती है तो इंजन ब्रेक उसको कहते हैं, गाड़ी कंट्रोल में होती है आपकी बड़ी हद तक, फिर ब्रेक भी लगती है। जब आप न्यूट्रल करते हैं, ऊपर से क्लच प्रेस करते हैं, तो फिर गाड़ी ज़्यादा स्पीड गेन कर लेती है, फिर आपके लिए मुश्किल हो जाता है उसको कंट्रोल करना। Why is it dangerous to leave rear fog light on when they are not needed? वो कहता है why is it sorry why is it dangerous, ये क्यों खतरनाक है कि अगर आप पीछे वाली फोग लाइट जो हैं उनको जो है उस वक्त चलाते हैं when they are not needed, जब उनकी ज़रूरत नहीं है। तो हमेशा याद रखें सामीन, बैक साइड वाली जो फोग लाइट हैं जिनको रेयर फोग लाइट कहते हैं, सिर्फ थिक स्मोक में आपने ऑन करनी है, क्योंकि वो सेम लाइक ऐसे ही रेड होती हैं जैसे कोई गाड़ी की ब्रेक लगा रहा है। तो वो कहता है they may be confused with brake lights. देखें इसका यही सवाल बनता है कि वो लाइटें दूसरों को, पीछे वालों को ये कन्फ्यूजन डालती हैं कि अगला बंदा ब्रेक लगा रहा है। ये कोई डायरेक्शन इंडिकेटर नहीं है, मे नॉट वर्क प्रॉपरली कोई इसका तल्लक है जी कि डायरेक्शन इंडिकेटर जो होता है राइट लेफ्ट वाला वो काम नहीं कर रहा, द बल्ब वुड फेल। ये देखें जब आप उस वक्त लाइट जो है वो ऑन करते हैं पीछे वाली फोग लाइट जब उसकी ज़रूरत नहीं, तो ये पीछे वालों को ये कन्फ्यूजन डालती हैं कि अगला बंदा ब्रेक लगा रहा है। आगे वो कह रहा है you are on a motorway in fog, धुंध में आप मोटरवे पे हैं। The left hand edge of the motorway can be identify by reflective studs. ये एज जो है मोटरवे के साथ लेफ्ट साइड पे, जैसे लाइक हार्ड शोल्डर जो है उसके ऊपर रिफ्लेक्टिव स्टड्स होता है, रोशन जैसे वो होते हैं ना जिनको वो रोशनी पड़ती है, स्टड्स जो होते हैं वो हैं। तो वो कहता है कौन सा कलर होता है एज, एज के ऊपर जो हार्ड शोल्डर है लाइक। तो हमेशा याद रखें जहाँ पे एज होता है रोड का, या जहाँ से आप मोटरवे से उतरते हैं, या मोटरवे पे जो मर्जिंग लाइन जहाँ से आप मोटरवे पे चढ़ते हैं, वहाँ पे हमेशा सामी जो है वो रेड कलर का जो है वो हमेशा वो स्टंट्स होते हैं और वो आपको शो होते हैं। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में वो कहता है why should why should you switch off your rear fog light when the fog has clear. वो कहता है जब फोग क्लियर हो जाती है तो आप क्यों स्विच ऑफ करते हैं अपनी बैक साइड वाली फोग लाइट। तो स्टॉप ड्रेनिंग द बैटरी, इसका बैटरी से कोई तल्लक नहीं है, वो बैटरी को इससे क्या मसला होना है, बैटरी तो चार्ज हो रही है, गाड़ी चल रही है। To allow your headlight to work, headlight का इसके साथ कोई तल्लक नहीं है कि वो चल रही है तो हेडलाइट नहीं चलेगी। To stop the engine losing power, ये भी नहीं इसमें आता है। To prevent dazzling following driver, पीछे वाले जो ड्राइवर होते हैं वो बाज़ दफ़ा इससे फिर डीजल हो रहे होते हैं या उनको ज़्यादा रोशनी को, वो ज़्यादा रेड कलर की रोशनी होती है चमकदार। You are driving down a steep hill, यानी आप एक ऊंची जगह पे गाड़ी चला रहे हैं। Why could it be dangerous to keep the clutch down और roll in neutral for long time. वो कहता है क्यों ये ख़तरनाक है कि क्लच को दबा के रखना या फिर गाड़ी को न्यूट्रल चलाना फॉर टू लॉन्ग ज़्यादा देर के लिए क्यों ख़तरनाक है। तो वो कहता है your vehicle will pick up speed. देखें जी पहले भी सवाल आया था, जब आप क्लच प्रेस करते हैं, गाड़ी को न्यूट्रल रखते हैं, गियर नहीं लगाते, तो उससे आपकी गाड़ी डेफिनेटली ज़्यादा स्पीड पकड़ेगी, क्योंकि उस वक्त गाड़ी फ्री होती है, कोई उसकी मतलब इंजन जो ब्रेक होती है गियर के साथ, यानी कि गाड़ी कंट्रोल होती है, वो उसकी ख़त्म हो जाती है और गाड़ी आपके कंट्रोल से बाहर हो सकती है। फ्यूल कंजप्शन का इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है, ना ही कोई टायर वियर का इसके साथ ताल्लुक है कि टायर में फलाव आ जाता है, ना ही कोई डैमेज ये इंजन को करती है। When may you overtake another vehicle on the left, तो लेफ्ट साइड से सामीन आप किसी भी गाड़ी को ओवरटेक तभी कर सकते हैं जब वन वे स्ट्रीट हो, जहां से सामने से गाड़ियां ना आ रही हों।
आगे सवाल आता है you are on a motorway and at night, रात के वक्त आप मोटर पे हैं, मोटरवे पे हैं, with other vehicle just ahead you, आपके सामने जो गाड़ी है, which lights should you have on. वो कहता है आप मोटरवे पे हैं, आपके आगे भी एक गाड़ी है या गाड़ियां हैं व्हीकल्स, तो वो कहता है कौन सी लाइट जो है वो आप ऑन करेंगे। तो सामने लाइट जो होती है नॉर्मल जो हम रात को ऑन करते हैं वो हमेशा टिप हेड लाइट ही होती है ना, मेन बीम तो नहीं ना होती जी। नेक्स्ट क्वेश्चन में वो कहता है what should you do to correct rear wheel skidding. Rear wheel skid, rear wheel होता है बैक साइड वाले जो व्हील होते हैं, स्किड का मतलब होता है फिसलना। तो जब पीछे वाले टायर स्लिप कर रहे हो तो आपको क्या करना चाहिए, तो स्टीयर अवे फ्रॉम इट का मतलब होता है कि जिस तरह वो, अ, स्किड कर रही हैं, फिसल रही हैं, तो आप उसके अगेंस्ट गाड़ी को चलाएं, तो वो तो गलत होगा ना। अगर उस तरफ फिसल रहे हैं तो अगर अगली तरफ अगर जिधर आप उसके अगेंस्ट चलाएंगे तो उधर भी गाड़ी फिसलेगी, तो ज़्यादा बैड वर्स जो है वो सिचुएशन हो जाएगी। नॉट स्टीयर एट ऑल, ये भी गलत है कि आप स्टीयरिंग को कहीं पे भी इधर उधर ना करें, जैसे वो गाड़ी का रही है करती जाए, ना ही आप हैंड ब्रेक अप्लाई करेंगे, बल्कि यहाँ पे आएगा steer into it. Steer into it का मतलब होता है जिस तरफ गाड़ी पीछे से फिसल रही है उस तरफ थोड़ी सी गाड़ी को ऐसे रखें स्टीयरिंग को, देन जब गाड़ी नॉर्मल होगी तो फिर आप उसको इजी जो है वो चलाते जाएं, क्योंकि अगर आप उसके अगेंस्ट स्टीयरिंग करेंगे जहां गाड़ी पीछे से फिसल रही है तो आगे से अगर फिसली तो फिर मज़ीद, अ, जो है वो बैड सिचुएशन हो जाएगी। Why is travelling in neutral for long distance wrong, यानी, अ, न्यूट्रल गाड़ी जो है वो ज़्यादा लंबे, अ, जो है फासले तक चलाना गलत क्यों है, जिसको हम कहते हैं एज कॉस्टिंग। तो वो कहता है it will make the engine stall. देखें जी, इंजन का इसके साथ कोई तल्लक नहीं है। It will cause the car to skid, ना ही गाड़ी के फिसलने का इसके साथ तल्लक है, ना ही कोई इंजन जो है वो रन फास्टर करता है, बल्कि यहाँ पे आता है there won't be any engine braking. Gear जब लगा होता है तो उसको हम इंजन ब्रेकिंग कहते हैं, गाड़ी कंट्रोल में होती है। तो वो कहता है जब आप न्यूट्रल गाड़ी चलाएंगे ज़्यादा देर तो ये रॉन्ग होगा कि आपकी इंजन ब्रेक जो है वो फिर नहीं काम करेगी, नहीं होगी। While you are driving in fog, it becomes necessary to use front fog light. What should you remember? वो कहता है कि आप गाड़ी चला रहे हैं धुंध में और अब आपको ज़रूरत है कि फ्रंट फोग लाइट इस्तेमाल करना, तो वो कहता है आपको क्या याद रखना चाहिए जब आप फोग लाइट इस्तेमाल करते हैं। वो कहता है switch them off when the visibility improve. तो डेफिनेटली जब नज़र आना इम्प्रूव हो जाए तो फिर आपने उसको बंद करना है ना, ऑन तो नहीं रखना। Don't use them on motorway, ये बिल्कुल गलत है। Only use them on dual carriageway, only use. देखें जी, जब फोग होगी तो फिर आप मोटरवे पे हों चाहे आम रोड पे हों, फिर तो आपने फोग लाइट ऑन करनी है ना। इसका इसके साथ अलग तो नहीं है कि आप मोटरवे पे हैं या डबल सड़क पे हैं या सिंगल पे हैं।
याद आपने सिर्फ ये रखना है कि भाई जब फोग ख़त्म हो जाए तो आपके माइंड में होना चाहिए कि मैंने इसको फिर स्विच ऑफ करना है। आगे आता है what should you do when you are overtaking at night. वो कहता है आपको क्या करना चाहिए जब आप रात को ओवरटेक करते हैं। तो रात के वक्त ओवरटेक करते हुए सामीन सबसे ज़्यादा मसला ये बाज़ दफ़ा होता है कि आगे मोड़ होता है, बेंड होता है, या रोड आगे से कहीं मतलब घूम रहा होता है राइट लेफ्ट, तो वहाँ पे बाज़ दफ़ा मसला हो जाता है। तो इसलिए ओवरटेकिंग रात को करते हुए वो कहता है beware of the bend in the road ahead, यानी कि आपने ख़बरदार रहना है, आपने यानी कि होशियार रहना है। रात को अगर ओवरटेकिंग करते हुए रोड के आगे कहीं पे बेंड हो सकता है, मोड़ हो सकता है। ना ही कोई साउंड योर हार्न का इधर तल्लक है कि रात को जब ओवरटेक करते हैं तो आपने हॉर्न बजाना है, ना ही आपने कोई हेडलाइट फुल बीम ऑन करनी है। वेट करना until bend so that you can see oncoming headlight, ये भी गलत है। तो इसलिए इसका सिर्फ यही ऑप्शन आएगा पहला ही। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है what will happen if you use rear fog lights in good condition. वो कहता है कि क्या आपके साथ हैपन हो सकता है, पेश आ सकता है अगर आप इस्तेमाल करते हैं बैक साइड वाली फोग लाइटें जब गुड कंडीशन होती है। तो वो कहता है they will make it safer when towing a trailer, ये गलत है। They will protect you from large vehicles, ये भी गलत है कि ये आपको बड़ी गाड़ियों से हिफाजत फराहम करता है। जब आप ट्रेलर को खींचते हैं तो ये आपके लिए महफूज है। देखें जी, जब आप विजिबिलिटी कंडीशन गुड गुड है और आप पीछे वाली फोग लाइट ऑन कर देते हैं तो ये आ, दूसरे ड्राइवर्स को डेजल करेगी, मसला करेगी, क्योंकि मैंने आपको ऑलरेडी बताया है कि इसकी रोशनी ज़्यादा तेज़ होती है तो ये फिर प्रॉब्लम क्रिएट करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में वो कहता है after this hazards hazard you should test your brakes, why is this. तो ये वाला साइन जो सामीन है ना, ये साइन होता है जहाँ पे पानी वगैरह आगे हो सकता है या होता है कुछ जगहों पे पानी जो है वो रोड के ऊपर आ सकता है, साइडों पे कोई ऐसी यानी कि कोई रिवर है या बाज़ दफ़ा बारिश का पानी जो है वो ऊपर से आ सकता है। तो इन जगहों से जब वो कहता है आप गुजरते हैं तो आप ब्रेक को इसलिए क्यों टेस्ट करते हैं, तो इसलिए ब्रेक को करते हैं क्योंकि ब्रेक्स आपकी गीली हो जाती हैं और गीली जब ब्रेक हो जाए तो बाज़ दफ़ा लगने में प्रॉब्लम आती है। Your brakes will be soaking wet, इसमें यह नहीं आता कि you will be on slippery road. हम इसलिए ब्रेकें नहीं चेक करते कि हम स्लिपरी रोड पे हैं या you will going down long hill, ना ही को यहाँ को आगे को पहाड़ है। You will you will have just crossed a long bridge, ना ही ये कोई ब्रिज का निशान है, ना ही कोई पहाड़ है आगे, ना ही कोई स्लिपरी रोड का है, बल्कि हम ब्रेकों को यहाँ पे इसलिए टेस्ट करते हैं जब इन जगहों से गुजरते हैं तो बाज़ दफ़ा पानी होने की वजह से ब्रेकें गीली हो जाती हैं, तो हम देखते हैं कि ब्रेक जो है वो आया काम कर रही है या नहीं कर रही। You are travelling on a road that has speed humps.
वो कहता है आप एक ऐसे रोड पे ट्रैवल कर रहे हैं जहाँ पे आगे स्पीड हम्प्स हैं, जैसे स्पीड ब्रेकर्स होते हैं। वो कहता है what should you do when the driver in front is travelling more slowly than you, यानी आपको क्या करना चाहिए अगर आपके सामने एक जो ड्राइवर जा रहा है गाड़ी वाला वो बहुत स्लो है आपसे ज़्यादा भी, तो आपने उसको ओवरटेक नहीं करना है सून एज you can, ना आपने फ्लैश योर हेडलाइट करनी है, ना साउंड योर हॉर्न करना है, बल्कि आपने उसके पीछे रहना है, स्लो डाउन रहना है and stay behind. You have to make a journey in fog. वो कहता है कि आप सफ़र कर रहे हैं या करना चाहते हैं धुंध में, यू हैव टू मेक यानी आप करना चाहते हैं सफ़र धुंध में, तो वो कहता है what should you do before you set out, यानी कि सफ़र स्टार्ट करने से पहले आपको क्या करना चाहिए। तो देखें जी आपने बैटरी को चेक नहीं करना, वो तो एक नॉर्मल है ना, मतलब वैसे आप चेक कर लें, लेकिन फोग जब हो, धुंध हो, तो फिर आपने क्या चेक करना है। Make sure that you have warning triangle in your vehicle. तो वार्निंग ट्रायंगल तो नॉर्मली वैसे ही गाड़ी में होता है, ये कोई इसका फोग के साथ अलग नहीं है। Make sure that a window are clean. देखें जी जब धुंध हो ऑलरेडी पहले नज़र नहीं आ रहा होता, तो फिर अगर आपकी विंडो या आपकी जो फ्रंट स्क्रीन है, जो हेड स्क्रीन है या बैक स्क्रीन है, अगर वही क्लीन नहीं तो फिर आपके लिए और ज़्यादा मसला हो सकता है। तो रेडिएटर का भी इसके साथ कोई तल्लक नहीं है, फोग के साथ कौन सा कोई माइनस टेम्परेचर है। You are driving in fog, आप धुंध में गाड़ी चला रहे हैं। Why should you keep well back from the vehicle in front. तो देखें जी जब आप धुंध में गाड़ी चलाते हैं तो आप अगली गाड़ी से ज़्यादा वेल बैक क्यों रहते हैं, इसलिए भाई रहते हैं कि अगला अचानक ब्रेक लगा सकता है और अगला जब अचानक ब्रेक लगाएगा तो आप पीछे होंगे तो आप अपने आप को बचा सकते हैं। इसमें कोई लाइट से डैजल होने का मसला नहीं है, इट्स ब्रेकिंग लाइट ना ही यहाँ पे आएगा in case its fog light dazzle you, कि हम इसलिए दूर हैं कि उसकी फोग लाइटें हमें डैजल कर रही हैं, हमें प्रॉब्लम कर रही हैं, ना ही कोई डायरेक्शन चेंज जो है वो करने का यहाँ पे मसला है कि वो सडनली कर सकता है, बल्कि यहाँ पे आएगा in case it stop suddenly. वो कहता है अगर वो अचानक ब्रेक लगाता है तो इसलिए हम दूर हैं उससे कि ताकि हम अपने आप को उससे बचा सकें। What should you do when dealing with this hazard. वो कहता है आपको क्या करना चाहिए जब आप इस हाजर्ड के साथ डील करते हैं, तो वो कहता है use a low gear and drive slowly. वो कहता है छोटा गियर इस्तेमाल करके स्लो गाड़ी चलाएं। स्विच ऑन हाजर वार्निंग। देखिए हाजर वार्निंग लाइट का तो दूर दूर का इधर तलक नहीं है, वो उसका तलक तो एमरजेंसी के साथ होता है। स्विच योर विंड स्क्रीन वाइपर, ये भी नहीं यहाँ पे आएगा कौन सा बारिश हो रही है। ना ही यहाँ पे आएगा यूज ए हाई गियर। यहाँ पे ये आएगा क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको ऑलरेडी बताया फोर्ड का मतलब होता है आगे पानी हो सकता है, बाज़ जगह पे रोड के ऊपर से पानी क्रॉस कर रहा होता है या कुछ ऐसी मतलब जगह होती हैं, तो ऐसी जगहों पे आपने एक तो लो गियर इस्तेमाल करके स्लो वहाँ से गुजरना है।
Day time visibility is poor but not seriously reduce. वो कहता है दिन के टाइम जो है ना विजिबिलिटी पुअर है लेकिन बहुत ज़्यादा सीरियसली रिड्यूस नहीं है। Which light should you switch on, कौन सी लाइट आप ऑन करेंगे? तो फिर आपने ऐसी सूरत में सिर्फ डिप हेडलाइट ऑन करनी है, फिर आपको ना को फ्रंट लाइट फोग ऑन करने की ज़रूरत है ना को बैक फोग लाइट ऑन करने की ज़रूरत है। You are driving down a long steep hill, आप यानी एक ऊंची जगह पे पहाड़ पे गाड़ी चला रहे हैं। वो कहता है you suddenly notice that your brakes are not working as well as normally. आपने नोट किया है अचानक कि आपकी ब्रेकें जो है ना वो काम नहीं कर रही। तो वो कहता है what's the usual cause of this, इसकी क्या वजह हो सकती है? तो देखें जी, जब आप ऊंची जगह पे गए होते हैं तो आ, या आप नीचे आ रहे होते हैं तो आपने अक्सर देखा है बाज़ दफ़ा ब्रेक ज़्यादा लगाने से ब्रेकें गर्म भी हो जाती हैं और ये ज़्यादा उन गाड़ी में मसला आता है जिनमें ड्रम ब्रेक्स होती हैं। तो जब ब्रेक्स आपकी ओवर हीट हो जाती हैं तो फिर ब्रेक्स नॉर्मली उस तरह काम नहीं करती, तो ये इसकी वजह हो सकती है। Air in the brake fluid, ये नहीं है कि ब्रेक ऑयल में कोई हवा हो जाए या oil on the brakes, badly adjust brakes. Brake जब ओवर हीट हो जाती हैं तो देन वो उस तरह काम नहीं करती। You are braking on a wet road, your vehicle begin to skid. वो कहता है आप गीले रोड पे चला रहे हैं गाड़ी और आपकी गाड़ी जो है ना वो फिसलना शुरू हो गई है। It does not have anti lock brake, इसमें एंटी लॉक ब्रेक नहीं है, ए बी एस जैसे आप कह सकते हैं। तो वो कहता है what's the first thing you should do, पहला आपको कदम क्या उठाना चाहिए? तो यहाँ पे आपने ना ही को रेस देनी है, gently use the accelerator slowly race दें, ना ही आपने क्विकली आप pull up the hand brake, आपने हैंड ब्रेक दबाना है, ना ही आपने push harder on the brake pedal, आपने ब्रेक को सख्त दबाना है, बल्कि आपने रिलीज द फुट ब्रेक करना है। क्यों? बाज़ दफ़ा कुछ जगहों पे होता है कि आप ब्रेक लगाते हैं तो ब्रेक लगाने से आपकी गाड़ी स्किड कर रही होती है, आपकी गाड़ी में अच्छी ब्रेक नहीं है, ड्रम ब्रेक्स हैं, ए बी एस ब्रेक्स नहीं है, तो ऐसी सूरत में ब्रेक्स को, फुट ब्रेक्स को रिलीज़ कर दें, छोड़ दें, तो हो सकता है इससे आपकी गाड़ी फिर स्किड करना छोड़ दे या रुक जाए। The road is wet, why, uh, why might a motorcyclist steer round drain cover on a bend? Drain cover क्या होता है? जहाँ पे वह, नीचे गटर वगैरह का जो ढक्कन ऊपर लोहे के लगे होते हैं स्टील के, तो वो कहता है कि मोटरसाइकिल जो है वो वेट रोड में उससे हट के क्यों गुजरेगा? तो भाई मोटरसाइकिल इस, इसलिए हट के उससे गुजरता है, बाज़ दफ़ा उधर पानी भी हो सकता है उसके ऊपर, वेट जब हो, गीला रोड हो, और फिर बाज़ दफ़ा छोटी जो चीज़ें होती हैं जैसे मोटरसाइकिल है, साइकिल है, वो उसके ऊपर से फिसल भी सकता है क्योंकि वो स्टील लोहे का होता है। तो इसलिए यहाँ पे ना ही को to help जज the bend using the drain cover, ना ही को यहाँ को बेंड का यहाँ पे तल्लक है, को आगे जज करना है आपने को बेंड है, आपने उसको कवर जो है वो ड्रेन कवर को जो है ना वो मार्कर पॉइंट के तौर पे इस्तेमाल करना है।
यहाँ पे आता है to prevent the motorcycle sliding on the metal drain cover. Sliding का मतलब होता है फिसल जाना, इधर उधर हो जाना, तो वो कहता है प्रिवेंट का मतलब होता है बचाना। मोटरसाइकिलिस्ट अपने आप को इसलिए उससे दूर कर लेता है, उससे अपनी डायरेक्शन बदल लेता है ताकि वो इस ड्रेन, मेटल ड्रेन कवर के ऊपर से फिसल ना जाए। अवॉइड स्प्लैशिंग पेडिस्ट्रियन जो होता है वो तो होता है जहाँ पे स्प्लैशिंग का मतलब होता है जब पानी खड़ा होता है तो वहाँ पे तेज़ी से जब आप गुजरते हैं तो वो जो छींटें पड़ती हैं उसको स्प्लैशिंग कहते हैं। इसका इसके साथ ताल्लुक नहीं है। To avoid puncturing the tyre on the edge of the drain cover, तो ड्रेन कवर के ऊपर कोई कांटे तो नहीं लगे होते या कोई ऐसा मामला नहीं होता कि टायर पंचर हो गया, हो जाएगा आपका। इसमें यही मसला होता है कि आपकी जो बाइक है या आपका साइकिल है वो उसके ऊपर से फिसल सकता है। Why could it be dangerous to keep the clutch down or select neutral for long period of time while you are driving? तो ज़्यादा देर जब आप क्लच को दबा के रखेंगे, गाड़ी न्यूट्रल न्यूट्रल रखेंगे, तो ये आपके लिए डेंजरस क्यों होगा? तो इससे क्या आपको प्रॉब्लम होगी? तो यहाँ पे वो कहता है engine damage may be cause, engine damage नहीं होगा। यहाँ पे फ्यूल का भी कोई तल्लक नहीं है, ना ही आपका यहाँ पे टायर वियर का तल्लक है। यहाँ पे आता है you will have less steering and braking control, आपका स्टीयरिंग जो है वो भी आ, कम कंट्रोल में आपके रहेगा और ब्रेकिंग कंट्रोल जो है वो भी आपका इतना अच्छा नहीं रहेगा। तो जी सामीन, आज मैंने आपके साथ 25 सवाल इस टॉपिक के शेयर कर दिए हैं। नेक्स्ट 26 क्वेश्चन इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक कमेंट ज़रूर किया करें, अपनी राय से ज़रूर आगाह किया करें। अपने होस्ट मलिक मंसूर अहमद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।